क्लास सेवन्थ इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे एक्सरसाइज 11.1 के आगे के क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7 और 8। तो क्वेश्चन नंबर 5 में हमें दिया है the area of the square park is the same as of the rectangular park. Means हमारे पास एक स्क्वायर शेप का पार्क है और उसका जो एरिया है वो किसके जैसा है, एक रेक्टेंगुलर पार्क के एरिया के बिल्कुल इक्वल है। ये हमसे क्वेश्चन में इसने बताया है। उसके बाद हमसे कहा है if the side of the square park is 60 metre, means ये जो स्क्वायर पार्क है इसकी साइड कितनी है, 60 मीटर। तो इसकी चारों साइड इक्वल ही होंगी क्योंकि स्क्वायर की चारों साइड्स कैसी होती हैं, equal. And the length of the rectangular park is 90 metre, और ये जो रेक्टेंगुलर पार्क है इसकी लेंथ कितनी है, 90 metre. Find the breadth of the rectangular park. हमें क्या करना है, इस रेक्टेंगुलर पार्क की ये जो चौड़ाई है, ये ब्रेथ हमको नहीं पता है, ये हमें फाइंड आउट करके बतानी है। तो इसके अंदर हम क्या काम करेंगे, जो इन्फॉर्मेशन हमें दी है पहले हम उसी का यूज करेंगे। इसने बताया है कि दोनों का जो एरिया है वो सेम है, तो हम क्या काम करेंगे इसके अंदर area of square park equal to लिखेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क। तो यहाँ पर हम लिखते हैं area of square park equal to area of rectangular park. ठीक है, अब इसके बाद आपको पता है कि स्क्वायर पार्क का अगर हमें एरिया निकालना होगा तो हम कैसे निकालेंगे। स्क्वायर पार्क का एरिया निकालने का हमारे पास फॉर्मूला होता है साइड मल्टीप्लाई साइड। स्क्वायर का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था पिछली वाली वीडियो में कि हम कैसे निकालते हैं एरिया, साइड मल्टीप्लाई साइड से। और रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकालते हैं, उसके लिए फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक चीज पता है कि इसके अंदर हमारे पास तीन चीज है, एक तो साइड है, एक लेंथ है और एक ब्रेथ है। तो इन तीन में से हमारे पास दो चीज अगर हमें पता होती हैं तो हम तीसरी चीज निकाल पाते हैं। तो देखो हमें साइड गिवन है, कितनी है, 60 मीटर। तो यहाँ पर साइड्स की जगह हम कितना रख देंगे, 60 मीटर। इस लेंथ की जगह पर क्या रख देंगे, 90। बचा क्या, ब्रेथ, वही हमें निकालनी है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो लेंथ की जो वैल्यू होगी इधर मल्टीप्लाई में होगी, इधर हम डिवाइड में उसको ले आएँगे। तो साइड की जगह कितना रख दोगे, 60 मल्टीप्लाई 60। ठीक है, उसके बाद लेंथ की जगह पर कितना रख देते हैं हम, 90, और ब्रेथ हमको निकालनी है। उसके बाद क्या करना है आपको, सीधा सिंपल इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं। तो 60 की जब 60 में करेंगे तो 60 की 60 में करके कितना आएगा, 3600, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और दो जीरो एज इट इज आ गई, इक्वल टू 90 मीटर मल्टीप्लाई ब्रेथ। ठीक है, उसके बाद ये 90 मीटर इधर मल्टीप्लीकेशन में, इधर आएगा तो डिवाइड में, तो इधर 3600 मीटर स्क्वायर के अपॉन में क्या आ गया, 90 मीटर, इक्वल टू में क्या बचा यहाँ से, ब्रेथ बचा। ठीक है, अब यहाँ पर इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल हो गई और नाइन के टेबल में थर्टी सिक्स कितने टाइम आता है? फोर टाइम तो नाइन फोर जो थर्टी सिक्स और ये वाली ज़ीरो बची तो इस ज़ीरो को हम एज इट इज़ लिख लेंगे। ऊपर मीटर स्क्वायर है मीन्स एक मीटर से ऊपर वाला एक मीटर कट जाएगा, नीचे एक मीटर है, ऊपर दो मीटर है। तो एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हो गया तो क्या बचा? बस एक मीटर बचा। तो इसका मतलब हमारे पास जो इसकी ब्रेथ आई है, जो रेक्टेंगुलर पार्क है, उसकी चौड़ाई कितनी है? फोर्टी मीटर। ठीक है? और देखो ये चीज़ आप चेक भी कर सकते हो। यहाँ पर इस वाला जो पार्क है, इस वाले पार्क की साइड कितनी थी? सिक्सटी। तो जब हमने इसका एरिया निकाला था तो सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी करके कितना आया था? Three thousand six hundred. अब इसकी लेंथ कितनी है? नाइन्टी। अगर इसकी ब्रेथ में हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं, एल इंटू बी होता है ना फॉर्मूला तो अगर 90 की मल्टीप्लाई 40 में करोगे तो भी कितना आएगा? 3600 क्योंकि इसने हमसे बताया भी था कि दोनों का जो एरिया है वो कैसा है? सेम है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया, अब हम देखते हैं सर क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दिया है a wire is in the shape of rectangle. पहले एक तार रखा हुआ है कैसी शेप में? रेक्टेंगल की शेप में। Its length is 40 centimetre and breadth is 22 centimetre. इसकी लेंथ कितनी गिवन है हमें? लेंथ दे रखी है हमें 40 सेंटीमीटर और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है? वो है 22 सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद हमसे कहा है if the same wire is rebent into the shape of a square what will be the measure of each side. Means अब इसी तार को हम रीबेंट करके मतलब दोबारा से बनाकर रख रहे हैं किस शेप में? एक स्क्वायर की शेप में। तो हमें ये बताना है ये जो स्क्वायर के शेप जो होगा इसका साइड कितनी होगी। तो देखो यहाँ पर जितना तार है, तार तो यहाँ पर भी उतना ही है क्योंकि इसी को ही हम क्या कर रहे हैं, दोबारा से रीबेंट करके दोबारा से इसको खोल कर और दोबारा से इसको ऐसी शेप में बनाकर रख रहे हैं। यहाँ पर ये क्या दे रखा है हमें, ये है rectangle shaped wire, rectangle shaped wire, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, ये है square shaped wire, square shaped wire. अब इसमें एक चीज ध्यान से समझो कि जब हम इसको इस वाले तार को हम नापेंगे तो ये तार कहाँ से कहाँ पर रखा हुआ है, ये तार यहाँ पर रखा हुआ है, इस वाली लेंथ पर, इस वाली ब्रेथ पर, इस वाली लेंथ पर और इस वाली ब्रेथ पर। और जितना तार यहाँ पर रखा हुआ है इतना ही तार ये है। तो इसका मतलब जो इसका पेरीमीटर होगा वही इसका भी पेरीमीटर होगा, क्योंकि तार तो ये रखा हुआ है ना इतना इतना, ये जितना मैंने बनाकर दिखाया है, अंदर तो तार है नहीं, तो जो इसका पेरीमीटर होगा वही इसका पेरीमीटर होगा। हम दोनों का पेरीमीटर क्या रख देंगे, इक्वल में रख देंगे और वहां से हमारे पास इसकी साइड आ जाएगी। उसके बाद इसने कहा है also find which shape encloses more area. उसके बाद हमें बताना है इन दोनों में से किसका एरिया ज्यादा है। पेरीमीटर तो दोनों का इक्वल है, लेकिन एरिया किसका ज्यादा है ये हमें बताना है। तो देखो बिल्कुल सिंपल इसको हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें क्वेश्चन में ये चीज दे रखी है कि तार जो है वो बिल्कुल सेम है, तो हम ये चीज लिखते हैं सबसे पहले कि इसकी लेंथ और ब्रेथ कितनी है।
ठीक है, ये हमने लेंथ लिख दी और ब्रेथ लिख दी। अब यहाँ पर आप क्या लिखोगे? Perimeter of rectangular shaped wire, rectangular shaped wire equal to क्या होगा? Perimeter of square shaped wire, perimeter of square shaped wire. ठीक है, और दोनों के पेरीमीटर के फॉर्मूले हमको पता है। रेक्टेंगल का क्या होता है? Two into L plus B, और स्क्वायर शेप का जो होता है वो क्या होता है? वो होता है फोर इंटू साइड। ठीक है, तो यहाँ पर हम लेंथ की वैल्यू रख सकते हैं। लेंथ की वैल्यू फोर्टी और ब्रेथ की कितनी है? ब्रेथ भी रख देंगे हम ट्वेंटी टू। यहाँ पर तीन चीजें है ना, लेंथ है, ब्रेथ है और साइड है इस इक्वेशन के अंदर। तो हमारे पास लेंथ और ब्रेथ है तो हम साइड निकाल देंगे। इस फोर को कहाँ ले आएंगे हम? डिवाइड में। तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई, लेंथ की जगह पर कितना रख देते हैं फोर्टी, ब्रेथ की जगह पर twenty two, equal to four multiply by side. अब टू की मल्टीप्लीकेशन हमें करनी है किसमें, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर, प्लस करके कितना आएगा सिक्सटी टू। ये वाला जो फोर है इस फोर को मल्टीप्लाई से इधर किस में लिया है हम डिवाइड में, इधर क्या रह गया बस, इधर रह गई साइड। उसके बाद इस टू वन जा टू से ये फोर कट गया टू टाइम्स, और इस टू वन जा टू से ये सिक्सटी टू कितनी बार कट जाएगा थर्टी वन बार। तो हमारे पास साइड कितनी आ गई, साइड इक्वल टू आ गई thirty one, side equal to thirty one centimetre. ठीक है, अब ये जो हमारे पास स्क्वायर शेप का वायर था इसकी साइड थर्टी वन है। अगर आप इन चारों को प्लस करते हो, चारों साइड को, या फोर की मल्टीप्लीकेशन करते हो थर्टी वन में, तो वहां से हमारे पास कितना आएगा, वही आएगा जो यहाँ पर सिक्सटी टू की टू में मल्टीप्लाई करके आता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। ये पूरा का पूरा वायर कितना है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, यहाँ से भी कितना बैठेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। भाई फोर्टी ये है, फोर्टी ये है, ट्वेंटी टू ये है, ट्वेंटी टू ये है, तो चारों को मिलाकर two into L plus B जब हम लगाएंगे तो कितना आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। और यहाँ पर चारों थर्टी वन को जब हम, अ, फोर मल्टीप्लाई साइड करेंगे या चारों साइडों को प्लस करेंगे तब भी कितना आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से हमारे पास यहाँ तक का क्वेश्चन सॉल्व हो गया, जहां पर हमसे पूछा था इसकी साइड। अब हमसे पूछा है कि कौन सी वाली शेप का एरिया ज्यादा है ये बताइए। तो उसको बताने के लिए हम दोनों में एरिया का फॉर्मूला लगा देते हैं। देखो अब पहले निकालते हैं हम रेक्टेंगल का एरिया, तो यहाँ पर निकालते हैं area of rectangular shaped wire. ठीक है, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा एल इंटू बी। लेंथ की जगह पर कितना रख देंगे, इसकी लेंथ कितनी है फोर्टी और इसकी ब्रेथ कितनी है ट्वेंटी टू। इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, सेंटीमीटर की सेंटीमीटर में क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, ये जीरो एज it is आ जाएगी। फोर की जब ट्वेंटी टू में करेंगे तो कितना आएगा एट्टी एट, तो एट हंड्रेड एट्टी सेंटीमीटर square आया इसका एरिया। ऐसे हम निकालते हैं स्क्वायर का, तो यहाँ से आप निकालोगे area of square shaped wire, ठीक है, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है स्क्वायर का, वो होता है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, और साइड हमने अभी इसकी निकाली है वो कितनी है, 31। तो आप यहाँ पर क्या रख दोगे, 31 मल्टीप्लाई बाय 31, ठीक है। इसका सेंटीमीटर और इसका सेंटीमीटर होकर ये क्या बन जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। उसके बाद 31 की जब 31 में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 961 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ से आप एक चीज देखकर बता सकते हो कि किसका एरिया ज्यादा है। साफ पता चल रहा है हमको जो स्क्वायर वाली शेप है उसका एरिया ज्यादा है, 961 है। तो लास्ट में हम लिख देंगे therefore square shaped wire encloses more area, ठीक है, ये चीज आप समझ गए होंगे। तो आपके पास जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है जिसके अंदर एक ही वायर को रीबेंट कर करके रखा जा रहा हो, जैसे यहाँ पर दिया था ना सेम वायर is रीबेंट, तो जो इसका पेरीमीटर होगा वही इसका पेरीमीटर होगा। आगे चल के आपके पास एक्सरसाइज में ऐसे भी क्वेश्चंस आएंगे कि पहले वो वायर जो था वो स्क्वायर शेप में रखा हुआ था, फिर उसको सर्कल शेप में बनाकर रख दिया, तो जो इस स्क्वायर शेप का पेरीमीटर होगा वही उस सर्कल का भी पेरीमीटर या फिर सर्कमफ्रेंस होगा। उसको क्वेश्चन को हम वहीं पे देखेंगे। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 हमें दिया है the perimeter of rectangle is 130 centimetre. कोई रेक्टेंगल है उसका पेरीमीटर कितना है 130 centimetre and the breadth of the circle is, uh, sorry rectangle is 30 centimetre. तो इसकी जो चौड़ाई है वो हमें कितनी गिवन है, वो है 30 सेंटीमीटर। फाइंड इट्स लेंथ, इसकी हमें लंबाई बतानी है। Also find the area of rectangle, और इसके बाद हमें इसका एरिया भी बताना है। तो एरिया निकालने के लिए एल इंटू बी हम फॉर्मूला लगाएंगे। एल पहले निकाल लेंगे क्योंकि इसने एल निकालने के लिए भी कहा है। तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल 4 वाले क्वेश्चन की तरह है, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर 4 किया था, बिल्कुल सेम करना है। यहाँ पर क्या था, पेरीमीटर दे रखा था हमें किसी शीट का, ठीक है, और साथ में क्या दे रखी थी, लेंथ। हमसे क्या निकलवाई थी, ब्रेथ। बस इसमें उल्टा कर दिया है, यहाँ पर लेंथ निकलवाई है, ब्रेथ हमको दे दी। ऑल्सो फाइंड इट्स एरिया, इसके अंदर भी हमसे एरिया निकलवा रहा है, इस वाले क्वेश्चन में भी हमने एरिया निकाला था। तो बिल्कुल सेम ऐसे ही हम करेंगे इसको सॉल्व। जैसे यहाँ पर पेरीमीटर का फॉर्मूला लगाया था, पेरीमीटर की वैल्यू रख दी थी, two into L plus B में एल की वैल्यू रख दी थी, क्योंकि यहाँ पर हमें एल दे रखी थी लेंथ। ऐसे ही इस वाले क्वेश्चन में हमें क्या दे रखी है, बी दे रखी है, तो हम क्या करेंगे, बी की वैल्यू रख देंगे, एल को ऐसे ही छोड़ देंगे और सॉल्व कर देंगे बिल्कुल इसकी तरह ही। और उसके बाद फिर क्या निकाल देंगे, उसका एरिया। तो देखो हमें जो पेरीमीटर दे रखा था वो हमने लिख दिया और ब्रेथ लिख दी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पेरीमीटर का फॉर्मूला लगाना है। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, two into L plus B.
Perimeter equal to two into L plus B. तो पेरीमीटर की जगह इसकी वैल्यू रख देते हैं, कितनी आ गई? 130। फिर टू मल्टीप्लाई एल हमें नहीं दे रखा और बी हमें दे रखा है कितना है? 30। ठीक है, यहाँ पर तीन चीजें, पेरीमीटर, लेंथ और ब्रेथ। इन तीन में से हमारे पास दो चीज गिवन अगर होती है तो हम तीसरी चीज निकाल लेते हैं। जैसे यहाँ पर पेरीमीटर गिवन था वो रख दिया और हमें बी दे रखा था वो रख दिया, लेंथ हम निकाल लेंगे। अब ये टू इधर मल्टीप्लीकेशन में, इधर आएगा तो डिवीजन में, तो 130 के डिवीजन में क्या आ गया? 2। इधर क्या बचा? एल प्लस थर्टी। तो 2 से जब 130 को हम डिवाइड करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन बचेगा, वन के आगे जब जीरो लगाएंगे तो कितना हो जाएगा? 10, और टू फाइव जा टेन। ठीक है, 130 को आप 2 से डिवाइड भी करके देख सकते हो, या फिर आप ऐसे समझ लो 130 का आधा कर रहे हैं, 2 से डिवाइड करने का मतलब है आधा करना, तो 130 का आधा कितना होता है? 65। तो 65 इक्वल टू हो गया एल प्लस थर्टी। अब यहाँ पर ये जो 30 है ये प्लस का इधर आएगा तो कैसा हो जाएगा? माइनस में। तो 65 minus thirty equal to L, L means इसकी लेंथ। तो जब हम 65 में से 30 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 35। हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई? एल की वैल्यू आ गई। मीन्स इसकी जो लेंथ है वो कितनी है? 35 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लास्ट में आप लिख दोगे कि length of the rectangle, length of rectangle equal to कितनी आई? 35 सेंटीमीटर। ठीक है, अब जब हमारे पास लेंथ आ गई तो इसने हमसे क्वेश्चन में ये और पूछा था, also find the area of the rectangle, means rectangle का एरिया भी बताइए। तो रेक्टेंगल का एरिया हम कैसे बताते हैं? एल इंटू बी से। हमारे पास बी तो गिवन ही थी, लेंथ हमें अभी, अभी निकाल ली। तो यहाँ पर हम लगाते हैं अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो कि होता है एल इंटू बी। तो एल की जगह पर कितना रख देंगे? 35, अभी निकाला है ना, एल की जगह पर कितना रख देंगे? 35। तो 35 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई जो इसकी चौड़ाई थी बी की वैल्यू कितनी है? 30 सेंटीमीटर। तो जब सेंटीमीटर की सेंटीमीटर में करेंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर, ये जीरो एज it is आ जाएगा। 35 की 3 में और करनी है तो थ्री फाइव या फिफ्टीन का five carry one, three three या नाइन और कैरी वाला वन मतलब प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? 10। मीन्स ये जो रेक्टेंगल है इसका एरिया कितना है? 1050 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 7 आपका हो गया। अब हम देखते हैं इसका last question, question number 8। Question number 8 में दिया है a door of length 2 metre and breadth 1 metre is fitted in a wall. The length of the wall is 4.5 metre and the breadth is 3.6 metre. Find the cost of whitewashing the wall if the rate of whitewashing the wall is rupees 20 per metre square. तो ध्यान से समझो क्वेश्चन में क्या दिया है। इसके अंदर कहा है कि एक दरवाजा है जिसकी लेंथ कितनी है 2 मीटर और चौड़ाई कितनी है उसकी, वो दे रखी है 1 metre. Is fitted in a wall, और उस दरवाजे को फिट किया गया है किसी दीवार में, वॉल मीन्स दीवार। The length of the wall is 4.5 metre, वो जो दीवार है उसकी लंबाई कितनी है 4.5 metre. And the breadth is 3.6, means वो जो दीवार है उसकी चौड़ाई कितनी है 3.6 मीटर।
Find the cost of white washing the wall if the rate of white washing the wall is rupees twenty. Means अब इसमें ये दिया है कि जब हम इस दीवार पर पुताई वगैरह करवा रहे होंगे, व्हाइट वॉशिंग मीन्स सफ़ेदी करवाएँगे, तो उस पर कितनी कॉस्ट हमारी खर्च हो जाएगी ये बताइए। पर मीटर स्क्वायर पर क्या रेट दिया है उसने कि अगर एक मीटर स्क्वायर के एरिया पर हम पेंट कराते हैं या व्हाइट वॉशिंग कराते हैं तो कितने रुपया खर्चा आएगा, ट्वेंटी। तो हमें टोटल कितना रुपया खर्च करना पड़ेगा। तो ध्यान से समझो, जब भी हम किसी वॉल वगैरह पर व्हाइट वॉशिंग कराते हैं तो उसमें हम दरवाजे पर व्हाइट वॉशिंग नहीं कराते हैं, दरवाजे का पेंट अलग तरीके का होता है। तो हम क्या काम करेंगे, पहले इस पूरी दीवार का एरिया निकालेंगे और उस दीवार के एरिया में से ये जो डोर का एरिया है उसको कर देंगे माइनस, क्योंकि इस डोर पे तो हमारी व्हाइट वॉशिंग होनी नहीं है। ये जो बाकी का बचा जो कि व्हाइट व्हाइट आपको दिख रहा है, इस सब पे व्हाइट वॉशिंग होगी। ये जो यहाँ पर बनी हुई है डोर, इस पर व्हाइट वॉशिंग नहीं होगी। ठीक है, ये क्या है, ये है आपकी डोर, और ये क्या है, ये है आपकी वॉल। ठीक है, ये पूरी की पूरी वॉल है, इसके अंदर ये डोर फिट हो रखी है। उसके बाद हमें बताया था कि ये डोर की जो लेंथ है वो कितनी है, टू मीटर, और ब्रेथ कितनी है, वन मीटर। तो लेंथ और ब्रेथ से हम क्या काम कर सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं डोर का। और उसके बाद वॉल का एरिया निकालने के लिए वॉल की भी हमें लेंथ और ब्रेथ दोनों चीज गिवन है। तो देखो अब इसको हम क्या से करेंगे, length of door two metre, breadth of door one metre. अब हम निकालते हैं एरिया ऑफ डोर। तो डोर का एरिया निकालने के लिए क्या करेंगे, एल मल्टीप्लाई बी। लेंथ कितनी है टू मीटर और ब्रेथ कितनी है वन मीटर। तो मीटर की जब मीटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर स्क्वायर टू वन जा कितना हो गया टू, मीन्स डोर का एरिया टू मीटर स्क्वायर है। उसके बाद क्या करते हैं, इस वॉल का एरिया निकालते हैं। वॉल की लेंथ और ब्रेथ हमें क्या दे रखी है, ये हमें दे रखी है लेंथ वॉल की, ये दे रखी है ब्रेथ। तो अब हम क्या निकालेंगे इसका एरिया। तो एरिया ऑफ द वॉल, उसके लिए फिर फॉर्मूला क्या लगाएँगे, एल इंटू बी। तो एल की जगह पर 4.5 और बी की जगह पर कितना लिख देंगे 3.6। मीटर की मीटर में होकर क्या हो जाएगा ये मीटर स्क्वायर। तो 4.5 की मल्टीप्लाई 3.6 में आप करोगे और उसकी मल्टीप्लाई करके क्या आता है वो चीज़ देखो। अब 4.5 की 3.6 में हम मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, कई बच्चों पे आती होगी, कई बच्चे इसमें गलती कर देते हैं पॉइंट लगाते में। तो सिक्स फाइव जा थर्टी का zero carry three, six four जा ट्वेंटी फोर और थ्री कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री फाइव जा फिफ्टीन का five carry one, three four जा ट्वेल्व एंड वन कितना हो गया थर्टीन। ठीक है, जीरो एज it is आ जाएगी, सेवन और फाइव ट्वेल्व का टू कैरी वन, थ्री और टू कितना हो गया फाइव, फाइव और वन सिक्स, ये वन एज it is आ गया। अब आप यहाँ पर जब पॉइंट लगाते हो तो ये चीज़ देखते हो, इसमें भी एक से पहले पॉइंट है, पीछे से देखते हैं, और इसमें भी एक से पहले पॉइंट, तो जो हमारा आंसर आएगा उसमें दो से पहले पॉइंट आएगा। तो कितना आया सिक्सटीन पॉइंट टू जीरो, ये आ गया वॉल का एरिया। तो यहाँ पर लिख दो sixteen point two zero metre square. तो ये तो पूरी दीवार का एरिया है, तो हमें डोर पर पेंट थोड़ी ना करना है। तो हम क्या काम करेंगे, ये जो पूरी की पूरी दीवार है इसमें से इतना हिस्सा जो डोर के पास है, इतना हिस्सा हम क्या कर देंगे, इसको कर देंगे माइनस। तो हमें ये पता चल जाएगा कि कितने एरिया पर हमें क्या करना है, पेंट करना है या व्हाइट वॉशिंग करनी है। तो यहाँ पर अब आप लिखोगे area to be white washed, Area to be area to be white washed. तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं? उसके लिए हम एरिया ऑफ़ वॉल में से माइनस करेंगे एरिया ऑफ़ डोर। ठीक है? तो वॉल का एरिया कितना है? 16.20 और डोर का एरिया कितना है? 2 ठीक है? तो 16.20 में से 2 को हम माइनस करेंगे तो कितना आएगा? ये आ जाएगा 14.20 मीटर स्क्वायर। ये जो 2 है, ये पॉइंट से पहले का होता है। पॉइंट के बाद में लगा देते हैं कई बच्चे, इस चीज़ को भी आप ध्यान से समझो। अगर कहीं पर ऐसे लिख रहा है 16.2 और इसमें से 2 को माइनस करना है तो यहाँ पर ये पॉइंट से पहले लिखा जाएगा, इसमें यहाँ पर नहीं लिखोगे। 16.20 में से अब इसको माइनस करेंगे, टू ज़ीरो ऐसे आ जाएगा, 16 में से टू गए फोर और वन, तो कितना आया 14.20 मीटर स्क्वायर। अब हमें निकालनी थी कॉस्ट ऑफ़ वाइट वॉशिंग, तो कॉस्ट ऑफ़ वाइट वॉशिंग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास वाइट वॉशिंग का एरिया आया है इसमें हम मल्टीप्लीकेशन कर देंगे किसकी, ट्वेंटी की, तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कितने एरिया पर क्या करना है पेंट, सॉरी क्या कॉस्ट होगी। तो यहाँ पर अब देखो आप, हम निकाल रहे हैं कॉस्ट ऑफ़ वाइट वॉशिंग। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो भी आपका एरिया आया है उसकी मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी में कर देंगे, क्योंकि ट्वेंटी रुपीज दे रखे थे फोर्टीन पॉइंट टू ज़ीरो में, ठीक है। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लो, फोर्टीन पॉइंट टू ज़ीरो की किसमें कर लेते हैं, ट्वेंटी में, तो ये जीरो तो एज इट इज आ जाते हैं, ठीक है। और टू जीरो जा जीरो, टू टू जा कितना हो गया फोर, टू फोर जा हो गया एट और टू वन जा टू, ये जीरो एज इट इज आ गई, जीरो और जीरो जीरो, यहाँ पर भी फोर, यहाँ पर एट और यहाँ पर टू। इसमें दो से पहले पॉइंट था ना, तो पीछे से आंसर में कितने से पहले पॉइंट, दो से पहले, तो ये हो गया two hundred eighty four point zero zero. इसको टू हंड्रेड एट्टी फोर ही लिख देते हैं हम, क्योंकि पॉइंट के बाद की जो जीरोज हैं उनकी वैल्यू को हम नहीं मानते। तो कितनी कॉस्ट होगी हमारी वाइट वॉशिंग की, टू हंड्रेड एट्टी फोर रुपीज, ठीक है। ये क्वेश्चन को ध्यान से एक दो बार प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि इसके अंदर आपको ये चीज याद रखनी है कि डोर के एरिया पर हम पेंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ ही आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन, इसके आठ क्वेश्चन थे, वो हमने सारे निपटा लिए हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसकी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है इलेवन पॉइंट टू। और अगर किसी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आई हो तो कमेंट करके पूछ लेना।